अगर आपको English नहीं आता है, अगर आपका कॉन्फिडेंस कम है, तो आप अपने कंटेंट को तो भूल जाते हैं, आपका सारा फोकस सिर्फ इसी पे हो जाता है कि अब हम आंसर देते हैं, अब आंसर देते हैं, लेकिन कैसे, हमें तो English आती नहीं है। जो कमी से हम आज तक भागते रहे वो कमी तो फेस करनी पड़ेगी। आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, आप English मूवीज़ देखते हैं, आप English सॉन्ग्स सुनते हैं, आप English न्यूज़ सुनते हैं, ये सब कुछ करने के बाद भी आप English में भी सीख तो लेते हैं लेकिन English मुंह से निकल नहीं पाती है। तो मैं आप लोगों को एक बहुत ही इफेक्टिव 21 डे प्लान बताऊंगी जिससे कि आप अपना English इंप्रूव कर सकते हैं। Hello everyone, I am Suman Sharma and I teach English. मैं अपने यूट्यूब चैनल के ज़रिए लाखों लोगों को हर रोज़ English सिखाती हूँ। English सिखाती हूँ मतलब English भाषा की टीचर हूँ। English भाषा की टीचर हूँ तो लोगों को यही लगता है कि English टीचर हैं तो इनको तो बचपन से ही English आता होगा। नहीं, ये कमज़ोरी मेरे अंदर भी थी, ये कॉन्फिडेंस की कमी, ये प्रॉब्लम मेरी भी थी, जैसे आप में से बहुत सारे लोगों की है। लेकिन इस प्रॉब्लम को मैंने फाइट किया, मैंने फेस किया। कहते हैं ना, डर के आगे जीत है। तो इस डर के आगे बढ़ने का ये जो मेरा सफ़र है, मैं ये आप लोगों के साथ में शेयर करना चाहूँगी। नाउ ये सफ़र शुरू कहाँ से होता है? बचपन से हम हिंदी भाषी लोग हैं, सो घर पे भी हिंदी बोलने का माहौल रहता है। अब घर पर भी हिंदी बोलने का माहौल है, हम English मीडियम School में दाखिला तो कर लेते हैं लेकिन वहाँ पर English बोलने वाले बच्चों से बातचीत नहीं करते हैं। अपने आप क्राउड डिवाइड हो जाता है हमारा कि ये तो English बोलने वाले बच्चे हैं, हम जिस कंफर्ट जोन में हैं हम उसी कंफर्ट जोन में रहने की कोशिश करते हैं। ये एक प्रॉब्लम ऐसी है जो आप में से लाखों लोग फेस करते होंगे। School में, जब हम School में होते हैं, हमें, मैं भी पढ़ाई में बहुत अच्छी थी, मुझसे जब टीचर पूछती थी कुछ क्वेश्चंस मुझे आता था, लेकिन मुझे हमेशा ये लगता था कि मैं इस क्वेश्चन का आंसर दूं कैसे। सोचते ही रहते थे हर वक्त, जब तक उस क्वेश्चन का आंसर कोई और स्टूडेंट दे नहीं देता था तब तक अपने आप से लड़ाई चलती रहती थी कि अब हम आंसर देते हैं, अब आंसर देते हैं, लेकिन कैसे, हमें तो English आती नहीं है। पढ़ाई में अच्छे हैं, कंटेंट आता है, क्वेश्चन का आंसर आता है, लेकिन आप आंसर नहीं दे पाते हो। आप में से बहुत सारे लोग ऐसा ही सोचते होंगे, ऐसे ही यही प्रॉब्लम फेस करते होंगे। कभी लगता होगा कि टीचर से आप आंख नहीं मिलाते थे कि आंसर कभी हमसे ना पूछ लिया जाए। ये क्या है, ये आखिर डर ही तो है। School में तो चल जाता है, मेरा भी ऐसा ही चलता रहा। School गया, College गया, लेकिन College के बाद जब आप प्रोफेशनल वर्ल्ड में आते हैं तब आपको अपने लाइफ की रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने खुद के हाथों में लेनी पड़ती है। मुझे भी लेनी पड़ी। उस दिन रियलाइज हुआ कि जो कमी से हम आज तक भागते रहे वो कमी तो फेस करनी पड़ेगी, उसे दूर करनी पड़ेगी।
वो दूर कैसे किया? तो आइए चलिए मैं आपको बताना चाहूंगी कि मैंने अपनी ये कमी कैसे दूर की। मुझे ये तो रियलाइज हो गया था कि प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। आपको भी पता है, बहुत सारी जगह पे आपने सुना भी होगा, जैसे ही आप रियलाइज कर लेते हैं कि हाँ ठीक है English हमें सीखना है, फिर आप क्या-क्या करते हैं, रैपिडेक्स बुक ले आते हैं, यूट्यूब वीडियोस देखते हैं। आपको कहा भी गया है कि आप न्यूज़पेपर पढ़िए, आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, आप English मूवीज़ देखते हैं, आप English सॉन्ग्स सुनते हैं, आप English न्यूज़ सुनते हैं। लेकिन क्या आपने नोटिस किया कि इसमें एक चीज़ मिस आउट हो रही है? ये सब कुछ करने के बाद भी आप English में भी सीख तो लेते हैं, लेकिन English मुंह से निकल नहीं पाती है। क्या आपने रियलाइज किया कि इसमें कमी क्या थी? कमी थी प्रैक्टिस की। सब जगह आप सिर्फ अपने आप को English दे रहे हैं। आपको लगता है कि अगर मुझे English आएगी तो English बोल भी लूंगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है। ब्रूस ली की मैं एक लाइन यहाँ पे कहना चाहूंगी। उन्होंने कहा था, if you want to learn to swim, jump into the water. तो इसी तरह से आप लोगों को अपने आसपास माहौल बनाना पड़ेगा। मेरे पास भी माहौल नहीं था, शायद इसीलिए पूरे स्कूल लाइफ में स्ट्रगल करती रही, College के दौरान भी मैं स्ट्रगल करती रही इसी कमजोरी को लेके। और आप में से बहुत सारे ऐसे लोग इस प्रॉब्लम को लेके स्ट्रगल कर रहे होंगे। सो आइए चलिए, जब हमने सोच ही लिया है कि English को सुधारना है, तो मैं आप लोगों को एक बहुत ही इफेक्टिव 21 डे प्लान बताऊंगी जिससे कि आप अपना English इंप्रूव कर सकते हैं। अब 21 डे प्लान ही क्यों? 21 डे हैबिट फॉर्मिंग थ्योरी के अकॉर्डिंग अगर आप किसी भी चीज़ को 21 डेज तक रेगुलर करते हैं तो आप लोगों की वो चीज़ हैबिट बन जाती है, और जो चीज़ हमारी हैबिट बन जाती है फिर हम उसको बिना सोचे समझे करना शुरू कर देते हैं, सबकॉन्शियसली करना शुरू कर देते हैं। इसीलिए आप लोगों को ये 21 डे प्लान फॉलो करना है। इसमें हम स्ट्रैटेजी यूज करने वाले हैं, 4P strategy. ये 4P स्ट्रैटेजीज बहुत ही रिलीजियसली, पूरी शिद्दत से, पूरी दिल से आप लोगों को अप्लाई करना है। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं अपने फर्स्ट पी से। फर्स्ट पी है हमारा प्रॉमिस। प्रॉमिस क्यों जरूरी है? ये वो वाला प्रॉमिस नहीं है जो promise is meant to be broken होता है। ये वो प्रॉमिस है जो आप पूरी शिद्दत से निभाएंगे अपने लिए, अपने कॉन्फिडेंस, अपने करियर डेवलपमेंट के लिए। अब प्रॉमिस जरूरी क्यों है? प्रॉमिस इसलिए जरूरी है क्योंकि जब तक आप प्रॉमिस नहीं करते तब तक वो डेडिकेशन नहीं आता है कि आप इस चीज को 21 डे तक फॉलो कर सके। एक दिन करेंगे, नेक्स्ट डे भूल जाएंगे, जैसे हम new year resolutions second of Jan को ही भूल जाते हैं।
तो फुल डेडिकेशन के साथ में आपको प्रॉमिस करना है कि ये 21 डेज स्ट्रैटेजी आप बिल्कुल रिलीजियसली पूरी शिद्दत से फॉलो करेंगे। अब आ जाते हैं हम अपने सेकेंड पी पे। सेकेंड पी है Practice. हाँ, हम सब जानते हैं और जैसा कि मैंने आपको बताया बहुत सारे चीज़ें आप करते हैं लेकिन वो इनपुट के लिए होता है। आपको वो चीज़ें करना है जिससे कि आप आउटपुट दे सकें। जैसे कि बचपन में जब आपने अपनी मातृभाषा सीखी थी तो आपने बोला था, बिल्कुल उसी तरह से आपको बोलना है। अब आप कहते हैं सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही होता है कि मैम हमारे पास माहौल नहीं है, हम बात किससे करें? तो वो माहौल हम आजकल घर बैठे बना सकते हैं। कैसे? व्हाट्सएप पे आप ऐसे ग्रुप बना सकते हैं जो कुछ आपके फ्रेंड्स या मे बी आपके कजिन्स जो English बोलना चाहते हैं, आप डेडिकेटेड ऐसा ग्रुप बना लो जहाँ पे आप सिर्फ English में वॉइस कॉल करें। टेलीग्राम पे भी आप ग्रुप्स बना सकते हैं। बहुत सारे आजकल ऐप्स हैं जहाँ पे आप English बोलना प्रैक्टिस कर सकते हैं। जोश स्किल्स ऐप है जहाँ पर आप और भी बाकी एनरोल्ड Students के साथ में English बोलना प्रैक्टिस कर सकते हैं। इनिशिएटिव लीजिए और आप English बोलिए। हमें हर रोज़ हम कुछ भी यूज़ करते रहते हैं, कोई प्रॉब्लम आ जाती है हम कस्टमर केयर पे फ़ोन करते हैं, आप वहाँ पर अपना लैंग्वेज क्या चूज़ करते हैं? जो भी लैंग्वेज में आप कंफर्ट कंफर्टेबल है वही लैंग्वेज चूज़ करते हैं। तो आपको वो लैंग्वेज नहीं चूज़ करना है, आपको English चूज़ करना है। कोशिश करिए, टेक that initiative, because जब तक आप वो इनिशिएटिव नहीं लेंगे तब तक आप डर के हमेशा इसी तरह से पीछे होते रहेंगे। आज फ़ोन पे बात करने के लिए पीछे हो रहे हैं, कल कोई प्रोजेक्ट में प्रेजेंटेशन करने के लिए आप पीछे हो जाएंगे और परसों को आप हमेशा के लिए लाइफ में पीछे रहेंगे। ये चीज़ आपके पर्सनल और प्रोफेशनल दोनों लाइफ में अफेक्ट करता रहता है। तो आप क्या करेंगे? आप English में बोलने का इनिशिएटिव लेंगे। आप वॉइस चैट करिए English में, आप अपने भाइयों से, बहनों से, अपने घर पे आप बात करने की कोशिश करिए। डेली यूज़ English आपको बोलना है। डेली यूज़ English जैसे कि कैन यू हेल्प मी, क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं? Will you please get water for me, क्या आप प्लीज़ मुझे पानी ला के देंगे? ठीक है, प्लीज़ वगैरह बोल लीजिए। हम, हमें ये लगता है कि हमारे अपने हैं तो हम उनको प्लीज़ और थैंक यू नहीं बोले। क्यों? क्या ये प्लीज़ और थैंक यू सिर्फ दूसरों को बोलने के लिए बना है? आप ये चीज़ें अपने हैबिट में लाइए, बोलिए, अपने आसपास वो माहौल क्रिएट करिए। जब भी आप लोग मेरा वीडियो देख रहे हैं तो आप लोग ऑब्वियसली अपना फीडबैक शेयर करेंगे। क्यों ना आज से ही शुरू करें, आप अपना फीडबैक English में शेयर करना। इनिशिएटिव लीजिए कि आप जो कुछ भी करेंगे English में करेंगे। रिमेंबर 21 डेज तक आपको एफर्ट करना है। एक बार ये आप बोलना शुरू कर देंगे तो कल को फोन आएगा ना तो डरोगे नहीं कि English में जवाब कैसे दें। कई बार ऐसे भी होता है ना कि आपको फोन आता है और सामने वाला English में ही बोल रहा है, तो ये डर आपका, अगर आपने डेली यूज English पे काम कर लिया तो आपका ये डर खत्म हो जाएगा।
एक बार आपका डर खत्म हो गया, फिर उसके बाद हमारा ये सेकंड पी का मकसद पूरी तरह से अचीव हो गया। अब एक बार आपने प्रैक्टिस कर लिया डेली यूज इंग्लिश, देखो डेली यूज इंग्लिश बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये आपके हर जगह है। लेकिन जैसे हम घर में रहते हैं तो घर में जिस तरह से हम पेश आते हैं और फिर ऑफिस में जाते हैं तो ऑफिस में हमारा बिहेवियर अलग होता है। बिल्कुल उसी तरह से कम्युनिकेशन की भी बात है। जिस तरह से आप अपने फ्रेंड्स के साथ में बोलते हैं बिल्कुल उसी तरह से आप ऑफिस में बात नहीं करते हैं, थोड़ा सा चेंज आता है। लेकिन रिमेंबर, प्रैक्टिस करके आपने कॉन्फिडेंस हासिल कर लिया है और कॉन्फिडेंस एक बार आ गया है, थोड़ा सा फिनिशिंग की ज़रूरत होती है। वो फिनिशिंग क्या है? देखिए, हम अपने फ्रेंड्स के साथ में जब इंग्लिश बोलते हैं तो हम कंफर्टेबल हो जाते हैं और हमें ये भी पता होता है कि हमारे फ्रेंड्स हमें जज नहीं करेंगे, कोई नौकरी या अपॉर्चुनिटी खोने का डर आपके मन में नहीं होता है। लेकिन जब आप ऑफिस में जाते हैं, किसी इंटरव्यू में जाते हैं, प्रोफेशनल एनवायरनमेंट में जाते हैं, तो वहाँ पे ये चीज़ सबसे ज़्यादा आपके दिमाग में होता है कि कहीं हमें सामने वाले जज ना कर लें, हमारी इस कमी की वजह से हमारा ये जॉब या अपॉर्चुनिटी हमारे हाथ से ना निकल जाए। आपको डर होता है कि आप ही के बदले शी ना बोल दें, डर के मारे हो जाता है, हम ऐसा कर लेते हैं। या मशीन के बदले मशीन ना बोल दो, जो आपके प्रोनाउंसिएशन, जो आपके मदर टंग इन्फ्लुएंस होते हैं, ये प्रॉब्लम्स की वजह से। तो हमें इसके लिए क्या करना है? प्रोनाउंसिएशन, जब आप अपने प्रोनाउंसिएशंस को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो इसके लिए तो आपको सही चीज़ सुननी पड़ेगी। That's very important. Remember, जब आपकी मम्मी ने, ऑफकोर्स आपको नहीं पता होगा लेकिन आप अपने आसपास देख सकते हैं, बच्चों को जब हम सिखाते हैं मम्मा बोलो, पापा बोलो, तो हम उसको बोलते हैं, फिर वो उसको रिपीट करता है, है ना। तो आप अपनी प्रोनाउंसिएशन को इसी तरह से इंप्रूव कर सकते हैं। आप सही प्रोनाउंसिएशन सुनिए और इंप्रूव करिए। और जब हम प्रोफेशनल इंग्लिश की बात करते हैं तो प्रोफेशनल इंग्लिश के लिए प्रेजेंटेशंस देना है तो प्रेजेंटेशन आप कैसे देंगे? कई बार हम जब ग्रुप डिस्कशंस में या मीटिंग्स में बैठे होते हैं तो हमें किसी के साथ में अग्री करना है, डिसअग्री करना है, तो आप अगर किसी से असहमत हैं तो ये बात पोलाइटली आप कैसे बोलेंगे? अगर आप किसी से सहमत हैं तो आप, या किसी का सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप किसी के समर्थन में कोई बात कैसे बोलेंगे? ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं। एक बार आपको डेली यूज़ इंग्लिश आ गई, कॉन्फिडेंस आ जाएगा, तो ये थोड़े से फिनिशिंग के साथ में ये ग्रीटिंग्स, किसी को ग्रीट कैसे करना है, ठीक है, किसी से बात कैसे करना है, ये सारी छोटी-छोटी चीज़ें आप अपने आप फ्लो में कर लेंगे। ऑफकोर्स प्रैक्टिस थोड़ा सा करना पड़ेगा, एफर्ट और डेडिकेशन आपको थोड़ी सी दिखानी पड़ेगी। प्रोफेशनल इंग्लिश का भी डर आपका सबसे पहले शुरू होगा डेली यूज इंग्लिश से ख़त्म होना, और फिर उसके बाद में ये डर आप लोगों का ये छोटे-छोटे चीज़ों पर काम करके निकल जाएगा और आप हमेशा के लिए इस डर को पीछे छोड़ दोगे। और जो हमारा लास्ट पी था वो है पुट इनटू वर्ड्स। जब आप पुट इनटू वर्ड्स बोलते हैं, मतलब क्या, जो भी आपके थॉट्स हैं वो आप इंग्लिश में पुट डाउन करिए। आप पूछेंगे मैम कहाँ, तो जब आप अपने फ्रेंड्स से चैट कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे अगर आप बोल नहीं रहे हैं, बहुत सारी चैटिंग होती है, है ना, व्हाट्सएप हम चैट करते रहते हैं, टेलीग्राम पे बहुत सारे ऐसे टेक्स्ट ऐप्स हैं, What you have to do is you have to write whatever you want to in English. हम English अल्फ़ाबेट्स का तो इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हम लिखते फिर भी हिंदी या अपनी मातृभाषा ही है, वो नहीं करना है। आपको एक्चुअल English में लिखना है, आपको English नहीं English लिखना है। Practice करिए, आज से ही शुरू करिए। जर्नलिंग, जर्नलिंग मतलब जर्नल लिखना। आज दिन भर आपने जो कुछ भी किया, because उसमें सब कुछ है, आपकी डेली लाइफ English है, मे बी आपने ऑफिस में किसी से बात किया होगा वो भी होगा, है ना, तो वो सब चीज़ें आप English में लिखने की कोशिश करिए। जब आप पूरे दिन में आपके साथ में जो कुछ भी हुआ है उसमें आपका डेली यूज़ English भी आ गया, उसमें आपका प्रोफेशनल English भी आ गया, क्योंकि आप ऑफिस गए होंगे, आपने कोई फॉर्मल मीटिंग की होगी या कुछ भी इस, इस तरह का बात हुआ होगा, तो वो सारी चीज़ें आप English में लिखने की कोशिश करिए। लिखना क्यों है? Why to put into words? Because उसको लिखते वक्त पहले आप English में सोचेंगे। और आपने हमेशा सुना होगा जो भी English लैंग्वेज एक्सपर्ट्स हैं वो आपको कहते हैं कि think in English before you can speak in English. So वो थिंकिंग इन English का प्रैक्टिस हम यहाँ से कर सकते हैं कि आप उसको लिखिए। आप लिखते वक्त पहले सोचेंगे, and once you start thinking, जब वो आपका फ्लुएंटली माइंड में English शुरू हो जाता है, फिर सेकेंड पी जहाँ पे हमने प्रैक्टिस किया था, प्रैक्टिस के साथ में आपका स्पोकन भी इंप्रूव हो जाएगा। तो ये था हमारा फोर पी वाला प्लान। और ये फोर पी प्लान, अगर फोर पी स्ट्रैटेजी अगर आप लोगों ने 21 दिन तक बिना अपना प्रॉमिस तोड़े पूरा कर लिया, फिर चेंज देखना अपने कॉन्फिडेंस में और अपनी English फ्लुएंसी में। और जो शायद आप सालों से नहीं कर पाए हैं वो इस 21 दिन में आप पूरा कर सकते हैं। और 21 दिन में आप अपने डर को हमेशा के लिए पीछे छोड़ सकते हैं, जैसे कि मैंने अपने इस डर को हमेशा के लिए पीछे छोड़ दिया है और आज लाखों लोगों को English सिखा रही हूँ। और ये फोर टिप्स में से आपका फेवरेट टिप कौन सा है? आपने कौन सा टिप सबसे पहले अप्लाई किया और किस टिप का आपको सबसे पहले रिजल्ट आया, ये आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के बताइएगा English में। एंड अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे तो josh Talks चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।
अगर आप भी इस वीडियो के एंड तक पहुंच गए हैं तो मेरी तरह ही आप भी इंस्पायर जरूर हुए होंगे। आपको भी मोटिवेशन मिली होगी अपने सपनों को पूरा करने की। दोस्तों, सपने तो हम सभी देखते हैं, लेकिन हम में से कुछ ही लोग अपने सपनों को पूरा करने में सक्सेसफुल हो पाते हैं। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जो भी इंसान अपने गोल्स को अचीव करने में सक्सेसफुल होता है, उन सभी में कुछ कॉमन स्किल्स होती हैं, जैसे कि अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स जो कि spoken English से आती हैं, और दोस्तों, हम सभी इस स्किल को मास्टर करके अपनी लाइफ में आगे बढ़ सकते हैं जोश स्किल्स ऐप के साथ। इस ऐप में हम वन बाय वन वोकैबुलरी के नए वर्ड्स, ग्रामर प्रैक्टिसेस, रीडिंग और राइटिंग प्रैक्टिसेस के साथ साथ अपने जैसे अन्य हजारों Students के साथ ऑनलाइन English में लाइव बात करके अपनी English को वर्ल्ड क्लास बना सकते हैं। आज ही अपनी सक्सेस की तरफ पहला कदम लें भारत के number one spoken English app Josh Skills के साथ।